Hello friends, welcome back to my YouTube channel Paridhi's world. तो फ्रेंड्स, आप लोग jiji माँ के एपिसोड में देखेंगे कि तेजा के मित्र कहते हैं, इसकी नानी पिछले वर्ष आई थी। वो बता रही थी कि इसकी माँ सुमन मतलब तेजा भाई साहब की बहू, बचपन में बिल्कुल इसकी जैसी थी। और फिर लासर कहती है, बहुत ही प्यारा है तेजा जी का पोता। और पूछती है, वैसे तेजा जी कब तक आएँगे? और फिर तेजा जी के मित्र कहते हैं, ऐसे ही कुछ महीने भर लगेगा। और अगर काम पहले ही खत्म हो जाएगा तो वो पहले भी आ सकते हैं। और फिर तेजा जी के मित्र रेखा सुमन को मिलवाते हैं। ये है लाजवंती, मेरे मित्र की बेटी। अब कुछ दिन हमारे साथ रहेंगी और फिर आगे आप लोग देखेंगे कि और फिर लाजवंती कहती है, लाजवंती नाम तो मैंने भी भूल गए। मैंने सब लेजर बोले से। थारी माँ ने बिल्कुल सही बोला था सुमन, थारा बेटा बिल्कुल थारी छवि से। और तभी सुमन रोने लगती हैं और तभी रेखा कहती है, आज भी पानी नहीं मिला। खाली मटका लेकर गई थी और खाली ही मटका लेकर लौटी हूँ। कुआँ बिल्कुल सूख चुका है बाबा। और फिर लेजर कहती है, पर गाँव में तालाब भी तो है ना। और फिर सुमन बताती है, तालाब पर हक नहीं है हमारा। बचपन से सुनते आए हैं कि बिन पानी सब सूख। और अब लगता है कि अब ज़िंदगी भी बिना पानी के ही जीने की आदत डालनी पड़ेगी अब हमें। और फिर लेजर पूछती है, पर पानी पर हक क्यों नहीं है पूंजा जी? और फिर पूंजा जी बताते हैं, क्योंकि तालाब रावत इंडस्ट्रीज की ज़मीन पर है। और बताते हैं, उत्तरा देवी ने गाँव में और आसपास फैक्ट्री लगाई है। उसमें पानी की ज़रूरत को पूरा करने के लिए उन्होंने तालाब के आसपास की सारी ज़मीन को खरीद लिया है। अब गाँव वालों को पानी भरने नहीं देती। गाँव वालों के हिस्से में सिर्फ़ एक ही कुआँ पड़ता है और उस कुएँ में भी पानी खत्म हो चुका है। और फिर लेजर कहती है कि पर गाँव वाले ये सब सहन कैसे कर रहे हैं? वो भी तेजा जी के होते हुए। और कहती है, मैंने देखा है पूंजा जी कि तेजा जी ने कैसे उत्तरा देवी के खिलाफ आवाज़ उठाई थी। और फिर पूंजा जी कहते हैं, आवाज़ तो इस बार भी उठाई थी तेजा जी ने, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। कानून के हिसाब से अगर हम पानी भरने गए तो हम पर अतिक्रमण का केस चलने लगेगा। और फिर फ्रेंड्स, आप लोग आगे देखेंगे कि लेजर कहती है, तालाब की ज़मीन उसकी से है, इसलिए तालाब के पास जाना अतिक्रमण कहलाया। पर पूंजा जी, जिस ज़मीन पे सड़क बनी से, वो तो उसकी बाप की कोनी, वहाँ से तो हम पानी ले सके ना। और फिर पूंजा जी कहते हैं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है बहना। और फिर लेजर कहती है, बड़ी सीधी सी बात से, ये दुनिया बड़ी टेढ़ी से है पूंजा जी। लेसर कहती है, पूंजा जी से अब तक आप पेपरबाजी करके समझाने की कोशिश कर रहे थे, ये बात दूसरी तरीके से समझानी पड़ेगी। और फिर फ्रेंड्स, आप लोग आगे देखेंगे कि लेसर और गाँव वाले मिलकर पानी का टैंकर रावत इंडस्ट्रीज का रोक लेते हैं और कब्जा कर लेते हैं। और फिर तभी ड्राइवर फ़ोन करता है सोम जी को। ड्राइवर कहता है, हेलो सोम जी बोल रहे हैं? जी मैं रावत इंडस्ट्रीज का ड्राइवर बोल रहा हूँ। लमुआ गांव से आ रहा था, वहाँ पर टैंकर का पानी गांव वालों ने रोक लिया। और फिर सोम कहता है, अरे बाबड़ो हो गए है कि इतनी छोटी सी बात के लिए इतने बड़े आदमी को फ़ोन किए हैं।
तू जानता ना है कि मैं सोम जी हूँ, उत्तरा देवी का मैनेजर। थारे पास कोई काम ना है, एक काम कर, पहले किसी छोटे आदमी को फ़ोन कर। और फिर ड्राइवर कहता है, जी मैंने सुपरवाइजर से बात की थी, लेकिन उसने कहा कि मामला बहुत बड़ा है। सोम जी से बात करो। और फिर सोम कहता है हाँ मामला बड़ा है तो हमारे से बात कर, बोल की हो गए हो। और फिर ड्राइवर सारी बात बताता है। और फिर सोम कहता है, सुन, ये एक पानी के टैंकर की बात ना है, ये बगावत की बात है। गाँव वालों को अगर बगावत की आदत पड़ गई तो वो कतई गधे घोड़े बन जावेंगे। और सोम कहता है, एक काम कर, अपने साथ पाँच लठेर ले जा, और अगर गाँव वाला कोई बीच में आए तो धुलाई कर दे, अकल आ जाएगी सबको, समझो। और फिर फ्रेंड्स आप लोग आगे देखेंगे कि सोम जी कहते हैं, ऑर्डर देने में कितना मज़ा आवे। अब मैंने समझ में आया कि उत्तरा देवी को थप्पड़ मारने में, ऑर्डर देने में कैसा मज़ा आवे, काश मैं मंगला को भी ऑर्डर दे सको। और कहता है, ना इंसान भगवान से लड़ सके, पर बीबी से ना लड़ सके। सभी गाँव वालों को पानी मिल जाता है और सब बहुत ही खुश हो जाते हैं। और फिर लासर कहती है, क्या सोच रहे हो, पंडित आके मुहूर्त निकालेगा, अब पानी भरने के लिए पनघट ना जाना पड़ेगा, वो तो खुद आ गया से, जाओ अपनी मटकी भर लो। और फिर लेजर बनी फाल्गुनी सुएज के बारे में सोच रही होती है। और फिर तभी सुमन कहती है, किस चाहने वाले के ख्यालों में खोई हुई है। और फिर लेजर कहती है, मन ने किसका ख्याल आवेगा, मेरा कोई आशिक थोड़ी ना से। और वैसे भी लेजर के तेवर से ना सब डरे से। और फिर सुमन कहती है, बातें ना बना, तेरी आँखों में साफ़ लिखा हुआ है, तुझे किसी की याद आ रही है। और फिर तभी लेजर अपना मुँह धुल लेती है और कहती है, ये ले, धुल गई आँखें, धुल गया सब लिखा हुआ। मैं तो ये सोचने लगी थी कि रावत इंडस्ट्रीज को जब ये पता चलेगा कि ये सब कुछ हमने किया है तो की होवेगा। और फिर फ्रेंड्स आप लोग आगे देखेंगे कि फाल्गुनी नियति से कहती है, घर छूट गया, प्यार छूट गया, तो ये नौकरी लेकर क्या करूं बिट्टू, एक औधा गया तो गया, लेकिन मेरी कला वो तो मुझसे कोई नहीं छीन सकता। और वैसे भी उत्तरा देवी कोई नई चाल चलकर मुझे बेइज्जत करके उस ऑफ़िस से निकालें, इससे अच्छा तो मैं खुद ही रिजाइन कर दूं। और फिर नियति कहती है, ऑफ़िस में जीजू मिल गए तो। और फिर आगे कहती है, जीजी माँ अपने अंदर की हिम्मत को टूटने मत दो, वहाँ ऑफ़िस में उत्तरा देवी ताने मारने से पीछे नहीं हटेंगी। और फिर फाल्गुनी कहती है, उत्तरा देवी के तानों का तोड़ है मेरे पास बिट्टो, पर सुएज सुएज की नफरत तो मुझसे सही नहीं जाती, चुपती है अंदर तक। और फिर नियति कहती है, अपनों का खोने का एहसास क्या होता है, ये समझ अब आया मुझे। और फिर फ्रेंड्स आप लोग आगे देखेंगे कि फाल्गुनी रिजाइन देने ऑफ़िस जाती हैं और उत्तरा देवी को देती हैं रिजाइन लेटर और कहती है, घर नहीं रहा, प्यार नहीं रहा, तो इस नौकरी का क्या करूंगी। और फिर उत्तरा देवी कहती हैं, एक सलाह मैं तुम्हें देती हूँ, जितनी चादर है ना उतने ही पैर फैलाने चाहिए, और अगर चादर फटी हुई हो तुम्हारी किस्मत की तरह तो तो पैर बिल्कुल नहीं फैलाते, चादर के छेद बढ़ जाते हैं। अगर औरों की तरह मेरी बात मानी होती तो शायद तुम पर ये दिन नहीं आते। और फिर फाल्गुनी कहती है, सच कहूँ तो मैं आपके सामने खड़े होके सासू माँ, आपके जहर वाले तीरों को सुनने का ना तो मेरा मन है और ना ही हिम्मत। और फिर उत्तरा देवी कहती हैं, तुम्हारा मैं रेजिग्नेशन एक्सेप्ट करती हूँ फाल्गुनी। और फिर आगे उत्तरा देवी कहती हैं, अब यहाँ ऑफ़िस में तुम्हारी जो भी चीज़ें हैं उसे उठाओ और चली जाओ, मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी यहाँ एक भी याद। और फिर उत्तरा देवी देखती हैं, फाल्गुनी वहाँ से चली जा चुकी है। और फिर फ्रेंड्स आप लोग आगे देखेंगे कि फाल्गुनी अपने कैबिन से अपना सारा सामान निकाल रही होती हैं और फिर उस कछुए को देखती हैं जो सुरेश ने फाल्गुनी को दिया होता है फाल्गुनी के गुडलक के लिए। और फिर फाल्गुनी उस कछुए को भी रख लेती हैं। और फिर निगम आ जाता और कहता है, मुझे तुम्हारे सामान की तलाशी लेनी होगी। और बताता है निगम, कोई भी एम्प्लॉय जब ऑफ़िस छोड़कर जाता है तो उसके सामान की तलाशी ज़रूर ली जाती है। तो ऐसे ही फ्रेंड्स आगे और भी बहुत कुछ देखेंगे आप लोग। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल पे करके प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मित्रों, मैं मिलता हूँ आप लोगों को जल्दी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।